और वहीं उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के अंदर 16 शताब्दी से शुरू हुई ऐशबाग की रामलीला इस बार भी खास है। इस बार ऐशबाग रामलीला मैदान के अंदर कुंभकर्ण और इसी के साथ ही मेघनाथ का पुतला नहीं फूका जाएगा, क्योंकि रामचरितमानस की अगर मानी जाए तो इन लोगों ने भगवान राम के आगे रावण को जाकर संधि करने की बात कही थी और रावण के नाम आने के बाद भी इन दोनों ने युद्ध किया था और कुंभकर्ण और इसी के साथ ही मेघनाथ का बलिदान माना जाता है। रामलीला मैदान में 55 से 60 फीट का रावण लगाया जाएगा। दूर दूर से लोग यहां पर रावण दहन देखने आएंगे और इस बार ऐशबाग रामलीला ग्राउंड के अंदर सिर्फ रावण का पुतला ही जलाया जाएगा।
सोलहवीं शताब्दी शुरू हुई ऐशबाग की रामलीला इस बार और भव्य और अलग तरीके से मनाई जा रही है। इस बार भी एक अलग थीम रहेगी और इसके साथ साथ कुछ बदलाव भी किए गए। हमारे साथ मौजूद हैं आदित्य द्विवेदी जी जो संरक्षक हैं और यहाँ पे इनसे बात करें क्या कुछ खास है इस बार, क्या कुछ खास है क्योंकि सबसे पुरानी रामलीला है प्रदेश।
आपकी बहुत कुछ खास है। हमारी संस्था के संस्थापक गोस्वामी तुलसीदास जी हैं और उनके हाथ के स्थापित रामलीला है। पहला मंचन दुनिया का इसी स्थान पर हुआ। रामलीलाओं की जनक मानी जाती है धरती और इसलिए ये ऐतिहासिक भी है। तो हमारी जिम्मेदारियां भी बहुत अधिक बनती हैं कि हम उन समस्याओं को उठावें जिन समस्याओं को जनता बुराई का अंत करना चाहती है। रह गई मंच की जो आप थीम पूछ रहे हो, तो मंच की थीम है हमारी मेरे राम। हर व्यक्ति के राम अलग अलग हैं और राम ऐसा चरित्र है कि जहाँ जहाँ जिस रूप में वो पाए गए तो उसी रूप में उनकी मान्यता। हमारे यहाँ के अवध के राजा राम थे, तो हमारे यहाँ जितने मंदिर मिलेंगे आपको राजा राम के मंदिर मिलेंगे। मध्य प्रदेश में जाइए तो आपको वहाँ मंदिर जितने भी मिलेंगे बनवासी राम के मिलेंगे, वनवास वहाँ भी था। फिर आप नासिक जाइए तो वहाँ माता सीता का हरण हुआ तब दंड धारण किया राम ने, तो दक्षिण भारत में कोदंड राम मिलेंगे। शबरी के वहाँ जो राम मिलेंगे तो वो उद्धार किया उन्होंने, तो भक्त वत्सल राम मिलेंगे, शबरी के राम मिलेंगे। किष्किंधा जाइए तो मित्र राम मिलेंगे। लंका जाइए तो वहाँ विजयी राम होते हैं। कौशल प्रदेश जो छत्तीसगढ़ कहा जाता है वहाँ जाओ तो नाती राम के मंदिर मिलते हैं। जनकपुर जाओ तो दूल्हा राम के मंदिर मिलते हैं। इसी तरह जहाँ जहाँ राम जिस रूप में गए और उसी रूप में पूजे गए, तो मंच की थीम भी हमारे ये है। एक बुराई का दहन करते हैं। मैंने गोहत्या का रावण जलाया, मैंने तुष्टीकरण का रावण जलाया, मैंने भ्रष्टाचार का रावण जलाया, मैंने लव जिहाद का रावण जलाया, मैंने जबरन मतांतरण का रावण जलाया और हमने छलावे से मतांतरण का भी रावण जलाया। आज सब पर कानून बना है, जनभावनाएं हैं। हम राम मंदिर चाहते थे तो राम मंदिर आज बना है, जनभावना थी। हम 370 हटाना चाहते थे, 370 हटाई गई, ये जनभावना थी। तो अब वर्तमान में भी एक ऐसी समस्या अवसर उठाए खड़ी हुई है कि जो सरतन से जुदा, और ये कट्टर कट्टरपंथी मानसिकता और ये राजद्रो राष्ट्रद्रोही ताकतों का समूल विनाश, हम इस बुराई को रावण के सीने, रावण के पुतले के सीने पर लिखेंगे और इस बुराई का भी बहुत कड़ा कानून बनना चाहिए।
धन्यवाद। तो, तो ये थे अजय द्विवेदी जी ने, आदित्य द्विवेदी जी ने साफ तौर पर कहा कि जिस तरीके से शुरुआत हुई थी इस रामलीला की, वो अभी भी मंचन जारी है और इसके साथ साथ हर बार जो है एक नई थीम का रावण जलाया जाता है। इस बार की थीम कट्टरपंथी है और ऐसी विचारधारा को भारत के अंदर उत्पन्न नहीं होना चाहिए। और इसके साथ साथ अगर बात की जाए कुंभकर्ण और मेघनाथ की, तो उन्होंने अपना बलिदान दिया था उस दौरान, और रावण का पुतला दहन होना कहीं ना कहीं एक जो पाप है उसको लेकर ये पूरी जो है काम किए जाते हैं। लेकिन सब बात है कि इस बार का जो रावण होगा वो इस बार भी विशेष थीम पर रहेगा। कैमरा अमरीश राजवंशी के साथ रामनुज भट्ट, Jantantra tv, लखनऊ।